हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask board में। आज की इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ बोर्ड परीक्षा के लिए फिजिक्स यानी भौतिकी के चैप्टर थ्री विद्युत धारा के सभी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताएंगे, जो आपके बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। तो आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, इसको शुरू से लेके अंत तक देखना है। और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ जो बेल आइकॉन आता है उसको दबा के ऑल पे कर लीजिए, ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। और आप हमारे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो सबसे पहले हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए। और देखिए, ये है मेरा व्हाट्सअप नंबर। आप अभी तक हमारे व्हाट्सअप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो इस पर मैसेज करके बोलिए कि सर हमको ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। पहला नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा पदार्थ संयोजक तार बनाने के लिए सर्वाधिक उत्तम होता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा पदार्थ संयोजक तार बनाने के लिए सर्वाधिक उत्तम होता है, यानी ऐसा कौन सा पदार्थ होता है जो संयोजक तार बनाने के लिए सर्वाधिक उत्तम होता है। तो यहाँ पे देखिए, तांबा जो होता है वो संयोजक तार बनाने के लिए सर्वाधिक उत्तम होता है। तो देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न की फ्यूज तार किस पदार्थ से निर्मित होती है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आपको बताना है कि फ्यूज तार किस पदार्थ से निर्मित होती है, यानी फ्यूज तार किस पदार्थ से बना होता है। तो लेड और टीन के मिश्र धातु से बना होता है। तो देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, इसको शुरू से लेके अंत तक देखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि किसी चालक का विशिष्ट प्रतिरोध बढ़ता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपको बताना है कि किसी चालक का विशिष्ट प्रतिरोध बढ़ता है तो कब बढ़ता है, तो तापमान बढ़ाने से बढ़ता है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि तापक्रम बढ़ाने पर यदि प्रतिरोध घटता है तो वह है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये वीवीआई प्रश्न है और ये प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा में पूछा जा सकता है। आपको बताना है कि तापक्रम बढ़ाने पर यदि प्रतिरोध घटता है तो वह है, तो वह क्या है, तो वो अर्धचालक है। तो देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पाँच नंबर। पाँच नंबर प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है। आपको बताना है कि आदर्श आमीटर का प्रतिरोध होता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये प्रश्न लगभग हर एग्जाम में पूछा जाता है।
आपको बताना है कि आदर्श आमीटर का प्रतिरोध होता है, तो आदर्श आमीटर का प्रतिरोध क्या होता है? तो आदर्श आमीटर का प्रतिरोध शून्य होता है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छः नंबर। छः नंबर प्रश्न है कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट द्वारा मापा जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। हम आपको फिजिक्स के चैप्टर थ्री के विद्युत धारा के सभी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न बता रहे हैं, तो आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, इसको शुरू से लेके अंत तक देखना है। चलिए आप लोग इसका जवाब दीजिए कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट द्वारा मापा जाता है, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट द्वारा क्या मापा जाता है? तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट द्वारा ऊर्जा को मापा जाता है। तो देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि ऋण आवेश का प्रवाह होता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपको बताना है कि ऋण आवेश का प्रवाह होता है, यानी ऋण आवेश का प्रवाह कैसा होता है? तो ऋण आवेश का प्रवाह निम्न विभव से उच्च विभव की ओर होता है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि ताप विद्युत युग्म में प्रवाहित धारा को कहा जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपको बताना है कि ताप विद्युत युग्म में प्रवाहित धारा को क्या कहा जाता है? तो ताप वैद्युत युग्म में प्रवाहित धारा को सीबेक धारा कहा जाता है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न ही काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपको बताना है कि स्वस्थ मनुष्य के शरीर का विद्युत प्रतिरोध है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपको बताना है कि स्वस्थ मनुष्य के जो शरीर होता है उसका विद्युत प्रतिरोध कितना होता है? तो स्वस्थ मनुष्य के शरीर का विद्युत प्रतिरोध पचास हज़ार ओम होता है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न बता रहे हैं आपको, तो आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, इसको शुरू से लेके अंत तक देखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न की एम्पियर घंटा मात्रक है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। चलिए आप लोग इसका जवाब दीजिए कि एम्पियर घंटा किसका मात्रक होता है? तो एम्पियर घंटा किसका मात्रक होता है? तो आवेश का मात्रक होता है एम्पियर घंटा। तो देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं ग्यारह नंबर प्रश्न है कि किरचॉफ का द्वितीय नियम है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आपको बताना है कि किरचॉफ का द्वितीय नियम है, यानी किरचॉफ का द्वितीय नियम किससे संबंधित है? तो किरचॉफ का द्वितीय नियम किससे संबंधित है? तो ऊर्जा संरक्षण नियम से संबंधित है। तो देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर।
बारह नंबर प्रश्न है कि किसी धातु के ताप तार को गर्म करने पर उसका प्रतिरोध पे क्या प्रभाव पड़ता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपको बताना है कि किसी धातु के तार को गर्म करने पर उसके प्रतिरोध पे क्या प्रभाव पड़ेगा। तो अगर किसी धातु के तार को गर्म किया जाता है तो उसका प्रतिरोध बढ़ जाता है। तो देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, इसको शुरू से लेके अंत तक देखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि विद्युत हीटर में जिस तत्व का व्यवहार किया जाता है वह है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ऐसे ही प्रश्न आपके board परीक्षा में पूछा जाएगा। आपको बताना है कि विद्युत हीटर में जिस तत्व का व्यवहार किया जाता है वह है, तो वो कौन सा तत्व है। तो जो नाइक्रोम होता है उसको विद्युत हीटर में उपयोग किया जाता है। तो देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि विद्युत वाहक बल की बीमा है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और आपको पता है कि बीमा से तीन चार प्रश्न आते हैं आपके board परीक्षा में, तो आपको इस वीडियो को स्किप नहीं करना है, इसको शुरू से लेके अंत तक देखना है। हम आपको काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न बता रहे हैं, इसलिए आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है। और अभी तक देखिए आप हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो जल्दी से हमारे वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। चलिए इसका जवाब दीजिए कि विद्युत वाहक बल की बीमा है, तो विद्युत वाहक बल की बीमा क्या होती है? तो M L two T minus three A minus one होती है। देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि व्हीट स्टोन ब्रिज से मापा जाता है। मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है आपके board परीक्षा के लिए, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपसे पूछा गया है कि व्हीट स्टोन ब्रिज से मापा जाता है, यानी व्हीट स्टोन ब्रिज से क्या मापा जाता है? तो उच्च प्रतिरोध मापा जाता है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि किलोवाट घंटा मात्रक है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये वीवीआई प्रश्न है। ये प्रश्न कई बार आपके board परीक्षा में पूछा गया है। आपको बताना है किलोवाट घंटा यानी के डब्ल्यू एच मात्रक किसका होता है, तो जो ऊर्जा होता है उसका होता है। तो देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि किसी धातु का ताप बढ़ाने पर उसके प्रतिरोध पे क्या प्रभाव पड़ता है। ये शायद हम आपके क्वेश्चन बता दिए, चलिए फिर से एक बार आ गया। आपको बताना है कि किसी धातु का ताप बढ़ाने पर उसके प्रतिरोध पे क्या प्रभाव पड़ता है, तो बढ़ता है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर।
अठारह नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन शक्ति की इकाई नहीं है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको बताना है कि निम्न में से कौन शक्ति की इकाई नहीं है। तो शक्ति की इकाई कौन नहीं है? तो वाट है, तो वाट शक्ति की इकाई नहीं होती है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि विद्युत धारा का मात्रक है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये वी वी आई प्रश्न है। ये प्रश्न कई बार आपके board परीक्षा में पूछा गया है। आपको बताना है कि विद्युत धारा का मात्रक है, यानी विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है। तो विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कि एक विद्युत परिपथ में विभवांतर मापा जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये वी वी आई प्रश्न है और ये प्रश्न कई बार आपके board परीक्षा में पूछा गया है। आपको बताना है कि एक विद्युत परिपथ में विभवांतर को मापा जाता है, तो विभवांतर को किससे मापा जाता है एक विद्युत परिपथ में? तो विभवांतर को हमेशा वोल्ट में मापा जाता है। तो देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और वोल्ट को बी से सूचित किया जाता है, तो इसे भी आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर प्रश्न है कि प्रतिरोध का एसआई मात्रक है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये बहुत ही इजी प्रश्न है, आप सबको याद होगा। तो ये है आपके लिए एच डब्ल्यू प्रश्न। आप लोग इसका जवाब फटाफट कमेंट में दीजिए। आपको बताना है कि प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है और इसका जवाब आपको क्या करना है, कमेंट में देना है। चलिए आइए देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर। बाईस नंबर प्रश्न है कि विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके board परीक्षा के लिए। आपको बताना है कि विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक क्या होता है, तो ओम मीटर होता है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि किसी चालक में विद्युत धारा के प्रवाह का कारण है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके board परीक्षा के लिए। आपको बताना है कि किसी चालक में विद्युत धारा के प्रवाह का कारण है, तो किसी चालक में विद्युत धारा के प्रवाह का कारण क्या है, तो विद्युतीय विभव में अंतर है। तो देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न है कि किसी सेल का विद्युत वाहक बल मापा जा सकता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपको बताना है कि किसी सेल का विद्युत वाहक बल मापा जा सकता है, तो किसके द्वारा मापा जा सकता है, तो विभव मापी के द्वारा मापा जा सकता है। तो देखिए यहाँ पर डी ऑप्शन है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अंतिम प्रश्न पच्चीस नंबर।
पच्चीस नंबर प्रश्न है कि विशिष्ट प्रतिरोध का प्रतिरोधकता का बीमा, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपसे पूछा गया है कि विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता का बीमा क्या होता है। तो किसी विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता का बीमा क्या होता है, तो M L three T minus three A minus two होता है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। हम आपको फिजिक्स के चैप्टर थ्री विद्युत धारा के सभी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न बता दिए हैं। तो आप लोग कमेंट करके बताइए कि आपका 25 में से कितना प्रश्न सही हुआ। तो आपको वीडियो को स्किप नहीं करना था। उम्मीद है कि आप लोग वीडियो को स्किप नहीं किए होंगे और आपको वीडियो को अच्छा लगा तो सबसे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ में वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर कीजिए। और आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकॉन आता है उसको ऑल पे दबा दीजिए ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। Thanks for watching. मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.